किन शेयर्स को खरीदें, कहाँ डिबेंचर खरीदें, कौन से बॉन्ड्स खरीदें, म्यूचुअल फंड्स खरीदें, इक्विटी खरीदें, क्या खरीदें। ये वीडियो कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है जिसमें मैं आपको बताऊंगा इस इस कंपनी के ये शेयर खरीद लीजिए, आपके पैसे हो जाएंगे सौ गुना या एक हज़ार से बन जाएंगे एक हज़ार करोड़। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। और फ्रेंड्स, आपको पता है कि आप लोगों के लिए हमने Q and A time series शुरू की है, जिसमें हमारे वैल्यूएबल सब्सक्राइबर और व्यूअर्स बहुत सारे क्वेश्चंस हमसे कमेंट्स के माध्यम से पूछते हैं। उनके कमेंट्स को मेरी टीम ऑब्जर्व करती है, चेक करती है और उनमें से वैल्यूएबल क्वेश्चंस को सिलेक्ट करके हम आने वाली वीडियो उन्हीं टॉपिक्स पर बनाते हैं। तो बहुत सारे व्यूअर्स ने मुझसे पूछा कि सर, आज जो share market है ना, stock market है, इसके बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रही है। आप हमें ये बताएं कि हम अपना पैसा stock market में कहाँ निवेश करें, किन शेयर्स को खरीदें, कहाँ डिबेंचर खरीदें, कौन से बॉन्ड्स खरीदें, म्यूचुअल फंड्स खरीदें, इक्विटी खरीदें, क्या खरीदें, stock market में हम कैसे इन्वेस्ट करें। छोटा सा ये क्वेश्चन बहुत सारे लोगों को भ्रमित करता है। हम में से बहुत सारे लोग टीवी पर देखते हैं, बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स को देखते हैं, बहुत सारे share market से रिलेटेड आर्टिकल्स पढ़ते हैं और हम लोग भ्रमित हो जाते हैं, हम लोग एक कन्फ्यूज़न में आ जाते हैं, इन्फ्लुएंस हो जाते हैं कि भाई इस कंपनी का शेयर बहुत बढ़िया है या इस कंपनी का शेयर खरीदना चाहिए। आप देख लीजिए, share market और investing से रिलेटेड जितने भी चैनल्स हैं वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी शेयर को रिकमेंड करने पर लगे हुए हैं। उनको इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उस छोटी सी पूंजी का इन्वेस्टर भविष्य में अपने पैसे गंवा देगा या बहुत अधिक प्रॉफिट बना लेगा। उन्हें तो चाहिए केवल अपना इंसेंटिव, अपना कमीशन या अपनी स्पॉन्सरशिप, जिसके लिए वो किसी भी ऐसे शेयर को प्रमोट करने के लिए तैयार हैं जो भविष्य में जिसका बिजनेस खतरे में हो सकता है। आज हम बात करते हैं कि stock market में ये सिलेक्शन कैसे करें कि हम किस तरह के शेयर में इन्वेस्ट करें। फ्रेंड्स, इस बात को समझने के लिए ना एक बार अपने माइंड से stock market को भूल जाइए। मान लीजिए ये वीडियो stock market का नहीं है, share market का नहीं है, ये बिजनेस है, बिजनेस पार्टनरशिप का। आप किसी कंपनी में पैसा लगाकर उसमें पार्टनरशिप करना चाहते हैं। दोबारा कहता हूं, आप किसी कंपनी में इन्वेस्ट करके उस कंपनी के बिजनेस पार्टनर बनना चाहते हैं तो आप क्या-क्या चीज़ें देखना पसंद करेंगे। तो यहाँ पर दो बातें आती हैं, एक होते हैं फंडामेंटल एनालिसिस और एक होते हैं टेक्निकल एनालिसिस। पहले इस बात को समझते हैं। फंडामेंटल का मतलब उस कंपनी के फंडामेंटल्स किस तरह के हैं, उस कंपनी का आधारभूत स्ट्रक्चर कैसा है, कंपनी का प्रोडक्ट क्या है, कंपनी की सर्विसेज क्या है, कंपनी कितना बड़ा विजन भविष्य में रखती है, कंपनी के आने वाले नए प्रोडक्ट्स क्या होंगे, गवर्नमेंट की नई नई पॉलिसीज क्या होंगी। जब भी आप किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप देखते हैं नंबर वन, कंपनी का प्रोडक्ट क्या है, उस प्रोडक्ट की मार्केट में डिमांड क्या है, नंबर टू, डिमांड क्या है। नंबर थ्री, उस प्रोडक्ट की फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी कितनी है, कि भविष्य में उस प्रोडक्ट की कितनी डिमांड होगी। नंबर फोर, गवर्नमेंट उस प्रोडक्ट को लेकर क्या नई स्कीम्स लेकर आई है, गवर्नमेंट की क्या क्या स्कीम्स हैं, क्या क्या बेनिफिट उस इंडस्ट्री को गवर्नमेंट देना चाहती है। नंबर चार हो गया। नंबर पाँच, आप देखेंगे कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस में कि भाई जो कंपनी के प्रमोटर हैं या जो इन्वेस्टर हैं या जो डायरेक्टर्स हैं उनका विज़न क्या है, वो किस तरह का विज़न रखते हैं, है ना। और न अपकमिंग कंपनी के न्यू प्रोडक्ट्स, प्रोडक्ट लाइन क्या होने वाली है, नए प्रोडक्ट्स क्या आने वाले हैं। तो जब आप एक बिजनेस में इन्वेस्ट करते समय ये बातें चेक करते हैं तो stock market में इन्वेस्ट करते समय आप इन्फ्लुएंसर्स की बात को क्यों सुनते हैं, या न्यूज़ चैनल पर आने वाले शेयर्स में जो भी रिकमेंडेशन चल रहा है उसमें इन्वेस्ट करना शुरू कर देते हैं। आपको ज़रूरत है सबसे पहले कंपनी के फंडामेंटल्स को देखने की। आप किस तरह के बिजनेस में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं वो इस बात पर डिपेंड करता है कंपनी का प्रोडक्ट कितना अच्छा है, प्रोडक्ट के प्रति कंज्यूमर का कितना ट्रस्ट है, कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है, कंपनी के प्रोडक्ट से रिलेटेड गवर्नमेंट की क्या नई पॉलिसीज़ हैं, कंपनी के प्रोमोटर्स का क्या विज़न है, कंपनी के प्रोमोटर्स के पास कितनी बड़ी शेयर होल्डिंग है, कंपनी के प्रोमोटर भविष्य में क्या क्या नए नए प्रोडक्ट्स लाने वाले हैं, या गवर्नमेंट किस तरह की नई स्कीम्स उस इंडस्ट्री के लिए लाने वाली है जिससे वो इंडस्ट्री तेज़ी से आगे बढ़ जाएगी, या कहीं ऐसा तो नहीं कि वो इंडस्ट्री भविष्य में खतरे में है। तो आप ये सारी चीज़ें देखते हैं ना, यही बातें फंडामेंटल एनालिसिस के माध्यम से आपको चेक करनी होगी जिस कंपनी का शेयर आप खरीदना चाहते हैं। मान लीजिए आपका इंटरेस्ट एफएमसीजी कंपनीज में है, तो एफएमसीजी कंपनी में कौन-कौन सी कंपनीज हैं, जैसे आईटीसी, नेस्ले, डाबर, कौन-कौन सी ऐसी कंपनी है जिनके शेयर तेज़ी से ग्रो कर रहे हैं। हमें शेयर की कितनी ग्रोथ हो रही है, शेयर का प्राइस कितना बढ़ रहा है ये नहीं देखना, हमें कंपनी के एक्चुअल बिजनेस मॉडल की ग्रोथ को देखना है, भविष्य की पॉसिबिलिटी को देखना है, चाहे वो एफएमसीजी इंडस्ट्री हो, चाहे वो कोल एंड माइंस हो, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे वो डिजिटल से रिलेटेड हो, चाहे एंटरटेनमेंट से रिलेटेड हो। आपको ये देखना है कि किस तरह के प्रोडक्ट में आप इंटरेस्ट लेना पसंद करते हैं और किस तरह के प्रोडक्ट को या कंपनी या ब्रांड को लेकर आपको पूरा विश्वास है, उसका फंडामेंटल एनालिसिस चेक करें और फंडामेंटल एनालिसिस के आधार पर ये निर्णय लें कि ये कंपनी के शेयर आज मैं खरीदने के लिए तैयार हूँ या नहीं। और यदि आप फंडामेंटल एनालिसिस को स्टडी कर लेते हैं और आपको लगता है कि आप कंपनी के शेयर खरीदने के लिए तैयार हैं, तो एक बात को ध्यान रखिएगा, आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करें। क्या आप कोई बिजनेस दो महीने, तीन महीने, छः महीने के लिए खोलते हैं? नहीं ना। अगर आप किसी से पार्टनरशिप करते हैं एक दिन की, इंट्राडे की, दस बारह दिन की, या ऑप्शनल करते हैं? नहीं करते ना। आप इन्वेस्ट जब करते हैं लॉन्ग टर्मिनल विजन के लिए करते हैं। ठीक उस तरह से लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करें, चाहे आप किसी भी कंपनी के शेयर लें। फ्रेंड्स, ये वीडियो कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है जिसमें मैं आपको बताऊंगा इस इस कंपनी के ये शेयर खरीद लीजिए, आपके पैसे हो जाएंगे सौ गुना, या एक हज़ार से बन जाएंगे एक हज़ार करोड़, या एक हज़ार रुपये बन जाएंगे अगले पाँच सालों में पाँच लाख रुपए। तो मैं इस तरह की कोई रिकमेंडेशन वीडियो आपके लिए लेकर नहीं आया हूँ। आपको ज़रूरत तो चेक करना है कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस क्या हैं। इसके बाद दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है टेक्निकल एनालिसिस। अब टेक्निकल एनालिसिस के लिए भी ना बहुत ज़्यादा डीप डिटेल में नहीं जाना, क्योंकि ना तो आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हैं, ना ही आप एक मार्जिन मनी के साथ एक ऐसा ट्रेड कर रहे हैं जिसमें आपका पैसा डूबने की संभावना है। जब भी आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करेंगे तो आपको टेक्निकल एनालिसिस के साथ साथ फंडामेंटल एनालिसिस भी देखने होंगे। टेक्निकल एनालिसिस में आप क्या देखेंगे, कंपनी की पी रेशो क्या है, कंपनी की पीबी रेशो क्या है, कंपनी की जो प्रेजेंट उसका जो चार्ट फ्लो चल रहा है वो क्या है, कंपनी की कैपिटलाइजेशन क्या है। टेक्निकल एनालिसिस से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मेरे मैं चैनल पर दिए हुए हैं। मैंने एक आपके लिए फ्री कोर्स यहाँ पर लॉन्च किया था जिसका नाम है स्टॉक मार्केट मिलेनियर SMM। इससे रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस दी हुई हैं। सबसे पहले कंपनी के बारे में पूरी रिसर्च करें, उसके फंडामेंटल्स को समझें, टेक्निकली आपको क्या क्या चीज़ चेक करनी है उससे related video stock market millionaire की सीरीज़ में आपको मिल जाएगी। और उसके बाद निर्णय लें कि किस कंपनी के कितने शेयर आप खरीदने के लिए तैयार हैं। मैं जिस नियम का अनुकरण करता हूं वो है 50 30 20। 50% इन्वेस्टमेंट करता हूं ऐसी कंपनी में जिसकी ग्रोथ पॉसिबिलिटी बहुत फास्ट है, जो एक ब्लू चिप कंपनी है और भविष्य में आगे बढ़ने की संभावना बहुत अधिक है। साथ ही साथ अगर भविष्य में आगे बढ़ने की संभावना बहुत अधिक है तो रिस्क भी बहुत अधिक है। 30% मैं इन्वेस्ट करता हूं इस तरह के शेयर्स में जो एक एस्टेब्लिश कंपनी है, जो रेशियो ऑफ प्रॉफिट भी अगर देती हैं, जो डिविडेंड भी देती हैं, जो शेयर्स की ग्रोथ भी देती हैं, वो लॉन्ग टर्म में देती हैं। और 20% इन्वेस्ट करता हूं मैं FD, bank deposit, share, debenture, जहां पर मैं एक फिक्स रेवेन्यू आसानी से जनरेट कर सकता हूं और मेरा ये पैसा एक रिस्क फ्री भी होता है। तो five is to three is to two का रेशो मैं मेंटेन करता हूं, मैं जितना भी पैसा इन्वेस्ट करता हूं। और मैं अपनी अर्निंग का 20 से 25% पर मंथ इन्वेस्ट करता हूं। आप भी यदि नियम बनाते हैं तो कंपाउंड इंटरेस्ट की पावर से आपको मिलने वाला जो बेनिफिट होगा लॉन्ग टर्म में बहुत बड़ा होगा, क्योंकि कंपाउंड इंटरेस्ट ना लॉन्ग टर्म में काम करती है। और कंपाउंड इंटरेस्ट से रिलेटेड भी बहुत सारे वीडियोस मेरे चैनल पर दिए हुए हैं कि कैसे आप केवल एक हज़ार रुपये महीने बचाकर आसानी से 1 करोड़ रुपए बना सकते हैं। पर अमाउंट बहुत छोटा है और जो बढ़ने वाला अमाउंट है वो बहुत बड़ा है, तो लॉन्ग टर्म में ही आपको इसका बेनिफिट होने वाला है। कैसे इसमें निवेश करें, इससे रिलेटेड वीडियो भी ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, बिजनेस से रिलेटेड आपके मन में कोई भी प्रश्न है ना, तो वो प्रश्न मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें और कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।